कई लोगों को लगता है कि आलिया और रणवीर फ़िल्म ब्रह्मास्त्र की शूटिंग के दौरान पहली बार मिले थे, लेकिन बता दें कि ऐसा नहीं है। आलिया भट्ट रणबीर कपूर से तब मिली थी जब वह सिर्फ़ 11 साल की थी, लेकिन तब आलिया ने सोचा नहीं होगा कि वह एक दिन रणवीर से शादी करेंगे। दरअसल एक शूटिंग के दौरान आलिया को रणवीर के साथ काम करना था। उस सीन में सिर्फ़ आलिया को रणवीर के कंधे पर सिर रखना था। उस वक्त आलिया रणवीर को देखकर शर्मा रही थी। हालाँकि तब उन्हें एक्टर को लेकर क्रश और प्यार नहीं था, और होगा भी कैसे, क्योंकि वह तब बहुत छोटी थी। इसके बाद करण जौहर के शो कॉफ़ी विद करण के दौरान आलिया भट्ट ने एक बार कहा था कि रणबीर कपूर मेरे क्रश हैं। उन्होंने ये भी कहा था कि वह रणबीर से शादी भी करना चाहती हैं। उस वक्त रणबीर कैटरीना कैफ को डेट कर रहे थे, लेकिन अब आलिया की ये इच्छा सच में पूरी हो चुकी है। आलिया और रणबीर पहली बार साथ में सोनम कपूर की शादी में नज़र आए थे। ये दोनों की पहली पब्लिक अपीयरेंस थी। साथ में दोनों की इस दौरान की फोटोज सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुई थी। इसके बाद एक मैगजीन को दिए इंटरव्यू के दौरान रणवीर ने आलिया के साथ अपना रिलेशनशिप कंफर्म किया था। हालाँकि तब रणवीर ने यह भी कहा था कि वह इस बारे में और अपडेट नहीं देंगे। इसके बाद आलिया भट्ट ने रिलेशनशिप कंफर्म किया था और एक इंटरव्यू के दौरान कहा था कि वह बादलों पर खुद को महसूस कर रही हैं। इसके बाद फ़िल्म फेयर के एक अवार्ड फ़ंक्शन के दौरान आलिया और रणवीर एक दूसरे के बहुत करीब आए। दोनों के कई वीडियोस और फ़ोटोज़ इस दौरान के वायरल हुए थे। इतना ही नहीं, अवार्ड जीतने के बाद आलिया ने रणवीर को देखते हुए कहा था, आई लव यू. आलिया और रणवीर ने न सिर्फ़ एक दूसरे के करीब आए थे, बल्कि एक दूसरे के परिवार के भी करीब आए। दोनों परिवार के फ़ंक्शन में साथ जाते थे। आलिया रणवीर के परिवार के साथ वेकेशन भी जाती थी। कभी कभी तो दोनों का परिवार साथ में वेकेशन पर भी जाता था। फ़िलहाल रणबीर और आलिया फ़िल्म ब्रह्मास्त्र में नज़र आने वाले हैं। इस फ़िल्म के ज़रिए दोनों पहली बार साथ में नज़र आने वाले हैं। साल 2018 से दोनों ने फ़िल्म की शूटिंग शुरू की थी और इसी शूटिंग के दौरान दोनों एक दूसरे के करीब भी आए थे।